जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं इरेगुलर पीरियड ट्रीटमेंट के बारे में, यानी जो महिलाओं में मासिक कम होता है, वो टाइमली ना होना इसी वजह से और कौन कौन सी वजह होते हैं, ये सब पूरा डिटेल से बताएँगे। और क्या लक्षण होता है, क्या उपचार होता है, इसी इसी सब के बारे में इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी आज हम बताएँगे। कुछ लोगों में क्या होता है, जब पीरियड स्टार्ट हो जाता है बारह या चौदह साल के बीच में तो वहाँ पे क्या होता है, जो मासिक टर्म होता है वो इरेगुलर हो जाता है, जिसकी वजह से उनको काफ़ी प्रॉब्लम होता है। कभी कभी क्या होता है, जो मासिक धर्म अट्ठाईस दिन का होता है, वो महीने में दो या तीन बार जो पीरियड होता है वो आ जाता है, की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट महसूस होता है। ऐसी कंडीशन में उनमें हैवी ब्लीडिंग की समस्या हो जाती है। क्या इसका समस्या होता है और क्या इसका काज होता है, उसके बारे में मेनली हम आज बताएँगे। और इसका ट्रीटमेंट यानी इसका कौन कौन सा उपचार किया जाता है, आज हम आपको बताएँगे। सबसे पहले हमारा है इरेगुलर पीरियड कॉज, यानी इसका मुख्य कारण क्या होता है। सेम मेडिसिन, इसमें क्या होता है कि जो बर्थ की मेडिसिन है वो उसने खाई रखी है, अगर वो बर्थ कंट्रोल पिल्स खा रही होगी तो उसमें भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। इरेगुलर पीरियड उनका आने लगता है, यानी बराबर पीरियड उनका नहीं आता है। दूसरा है हमारा एक्सरसाइजिंग टू मच, अगर वो ज़्यादा एक्सरसाइज करती हैं तो उनमें भी ये इरेगुलर पीरियड देखने को मिलता है, इससे भी ये प्रॉब्लम हो सकता है और होता है। और अगर किसी का बॉडी वेट कम है और ज़्यादा है तो उसमें भी यह प्रॉब्लम देखने को मिलता है और ये समस्या होती है। और अगर पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन या विटामिन ना मिले तब भी ये समस्या हो सकता है। अब चलिए जान लेते हैं इसमें कौन सी मेडिसिन दिया जाता है। एम्यूरिया एम्यूरिया जो कंडीशन होती है इसमें क्या होता है, जो मेंस्ट्रुएशन पीरियड है वो एबनॉर्मल तरीके से चलता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग होता है। इस कंडीशन में इथमसाइलेट 500 mg का टैबलेट दिया जाता है। अगर वो 14 साल से नीचे की है तो उसे 250 mg का टैबलेट दिया जाएगा। दिन में एक बार या दो बार या तीन बार भी दे सकते हैं कंडीशन के हिसाब से। अगला टैबलेट है हमारा ड्रोटे एम। इस टैबलेट का उपयोग पेन किलर के रूप में किया जाता है। इसमें क्या होता है कि काफ़ी खिंचाव होने लगता है या काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगता है तब इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। पीरियड स्टार्ट होता है तो काफ़ी ज़्यादा दर्द सा बना रहता है तो उसमें ड्रोटिनियम टैबलेट का उपयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। एब्डोमिनल पेन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। मसल्स पेन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। मेंस्ट्रुएशन क्रैम्प्स यानी खिंचाव होने लगता है तब इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। ब्लीडिंग रीडिंग पीरियड यानी अधिक ब्लीडिंग हो रहा हो तो उसमें भी इस टैबलेट का उपयोग उस समय किया जाता है। और भी कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है या डॉक्टर करता है अपने एक्सपीरियंस से मरीज की स्थिति एवं कंडीशन को देखते हुए। अगला टैबलेट है हमारा सस्टेन एसआर टैबलेट का उपयोग, यानी इस टैबलेट का उपयोग कब किया जाता है चलिए जान लेते हैं। कौन सी दिक्कत कौन सी परेशानी में सेस्टेन एस आर टेबलेट का उपयोग किया जाता है। सेस्टेन एस आर टेबलेट जो कि 200 सौ और 300 सौ दोनों में आता है ये। मेंस्ट्रुएशन साइकिल को ये दोबारा स्टार्ट करता है। ये और भी कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। जो महिलाएँ हैं उसमें बांझपन की समस्या है तो उसमें भी सिस्टीन एस आर टेबलेट का उपयोग किया जाता है। और अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो उसके सपोजिटरी के हिसाब से इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है। अगला टैबलेट है हमारा प्रीमोलिट एंड टैबलेट। इस टैबलेट का उपयोग कब किया जाता है, चलिए जान लेते हैं कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी में। इस टैबलेट का उपयोग इरेगुलर पीरियड की कंडीशन में किया जाता है। और दूसरा हमारा पेनफुल और हैवी पीरियड की कंडीशन में, यानी अगर किसी का पेनफुल यानी एक प्रकार से हैवी पीरियड की समस्या हो रही हो तो उसमें भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इंडोमेट्रोसिस की कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए, अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा अपनी मर्जी से न लें। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए।